आज के इस वीडियो में हम आपको जानकरी देंगे सुमो कोल टैबलेट की ये जो टैबलेट है इसके अंदर मेंन कंटेंट्स होते हैं कैफिन, डायफेन हैड्रामाइन, देन पैरासिटमॉल और इसके अंदर होता है फेनिलेफराइन इन सभी की स्ट्रेंथ अलग-अलग होती है इस टैबलेट को Alchem Laboratories Limited ये कंपनी बनाती है और इस टैबलेट की एक स्ट्रीप जो आती है उसके अंदर 10 टैबलेट होती है जिनकी प्राइजे 45 रुपीज देन आगे देखो सुमो कोल टैबलेट यूजेज मतलब इस टैबलेट की यूजेज कौन-कौन से है दोस्तों य इस टैबलेट को आपको कैसे लेना है दोस्तों ये टैबलेट लेने से पहले एक बार आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है इस टैबलेट के जो अडल डोस है वो है 1-2 टैबलेट डेली यानि एक या दो टैबलेट आपको दीन की लेनी है ये आपको डॉक्टर से एडवास लने के बाद लेनी है इस टैबलेट को जनरली खाना खाने के बाद लेते है द इसके वज़े से जो allergic symptoms histamine के वज़े से cause होते है वो कम हो जाते है देन parasitimol जो है वो analgesic और antipiratic है analgesic यानि ये pain reliever है दर्थ को कम करता है और antipiratic यानि fever reducer है मतलब ये बुखर को कम करता है देन इसके अंदर जो caffeine है वो mainly parasitimol की action को बढ़ाते है और इसके साथ ये caffeine डाइफ फेनिल एफरेंज जो है वो decongestion है वो mainly nasal congestion से हमें relief देता है देन आगे देखो sumo cold tablet precautions मतलब ये tablet लेते समय आपको कौन कौन से precautions लेने है देखे दोस्तों ये जो tablet है इसे आपको alcohol के साथ consume नहीं करना है जब आप ये tablet लेते हो तब आपको alcohol consume नहीं करना है देन pregnancy के दोरान एक ब tablet ले सकते हो देन जो breastfeeding mother से उनके अंदर इस tablet का use करना safe है लेकिन kidney और liver disease के patient से उनके अंदर dose adjustment करना जरूरी होता है इसलिए उनको doctor से consult करना है लास्ट में देखते हैं sumo cold tablet के side effects कौन कौन से है इस tablet के वाज़े से mainly vomiting then nausea, diarrhea, then fatigue और sleepiness ये side effects दिखते है तो ये संपुन जानकर ये sumo cold tablet की आपको ये जानकर ये अच्छी लगी तो वीडियो को like करो और ये आप channel पर नए है तो channel को subscribe करो, thank you guys